Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 5 December 2022 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ हम ले रहे हैं कि जो 120 अस्पतालों में आयुष्मान योजना में 200 करोड़ का घोटाला किया गया है और ये किया गया है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में आयुष्मान भारत योजना से संबद्ध 120 निजी अस्पतालों ने 200 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। इनमें इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर सहित प्रदेश के ख्याति प्राप्त निजी अस्पताल भी शामिल हैं। भोपाल और जबलपुर के कुछ अस्पतालों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है। यह जानकारी लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा तैयार कराई गई जांच रिपोर्ट में सामने आई है। स्वास्थ्य विभाग अब इन निजी अस्पतालों पर अर्थदंड लगाकर वसूली कर रहा है और 15 अस्पतालों के को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। कुल 104 अस्पतालों से अर्थदंड वसूली के लिए नोटिस जारी किया जा चुका है। भोपाल के वैष्णो मल्टी स्पेशलिस्ट अस्पताल के विरुद्ध एफआईआर दर्ज कराई गई है। नेक्स्ट न्यूज है, पाक से तनाव के बीच तालिबान ने भारत से मांगी है मदद। तालिबान ने जब 15 अगस्त 2021 को काबुल पर कब्जा जमाया था, तब इसे अमेरिका के साथ ही भारतीय कूटनीति की भी शिकस्त के तौर पर देखा गया था। लेकिन गत 15 महीनों में अफगानिस्तान में कूटनीतिक समीकरण बदल गए हैं। पाकिस्तान के साथ तालिबान के रिश्ते लगातार तनावपूर्ण हो रहे हैं, जबकि पिछले दिनों वहां के दूतावास में कार्यरत कूटनीतिक तकनीक टीम से तालिबान ने आग्रह किया है कि वह कि भारत वहां अपनी लंबित परियोजनाओं को शुरू करे। हालांकि भारत वहां के हालात को देखते परियोजनाएं शुरू करने को लेकर बहुत उत्साहित नहीं है। विदेश मंत्रालय का मानना है कि तालिबान वैश्विक स्तर पर अपनी सरकार को मान्यता दिलाने के मंसूबे से भी भारत के साथ संबंधों को लेकर ज्यादा उत्साह दिखा रहा है। सूत्रों ने बताया कि तालिबान की तरफ से मदद मांगी गई है, लेकिन अभी संभव नहीं दिख रही है। अगर भारत वहां पन बिजली बिजली या फिर संचार से जुड़ी परियोजनाओं को शुरू करने का फैसला भी करता है तो पहला सवाल यह है कि वहां उपकरण कैसे भेजे जाएंगे। गेहूं तो भेजना संभव नहीं हो पा रहा है क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से लगातार अड़चनें पैदा की जा रही हैं। दूसरी बात यह है कि अभी वहां के हालात ऐसे नहीं हैं कि श्रमिकों की सुरक्षा को लेकर सुनिश्चित हुआ जा सके। तालिबान के आने के बाद भी वहां के सिखों पर हमले हुए हैं, जिसकी वजह से भारत को वहां से सैकड़ों सिखों को निकालना पड़ा है। दूसरी समस्या यह भी है कि जैसे अफगानिस्तान में किसी तरह के कारोबार के लिए कोई बीमा कवरेज अभी उपलब्ध नहीं है, यहाँ तक कि वहाँ की बैंकिंग व्यवस्था बाहरी दुनिया से तकरीबन कटी हुई है।
नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, भारत की अगुवाई में जी ट्वेंटी की पहली बैठक शुरू। तो ये भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी संगठन की पहली बैठक की शुरुआत रविवार को उदयपुर से हो गई है। बैठक में संगठन में शामिल सभी 20 देशों के अलावा भारत के जिन 9 देशों को आमंत्रित किया गया है उनके प्रतिनिधि शामिल हो रहे हैं। साथ ही विश्व बैंक, आईएमएफ समेत दूसरी एजेंसियों के प्रतिनिधि भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं। चार दिनों की बैठक में बनी सहमति का ब्यौरा बुधवार को जारी किया जाएगा। अभी जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक तकनीकी हस्तांतरण, हरित प्रौद्योगिकी व वैश्विक मंदी से जुड़े मुद्दों पर मुख्य तौर पर बात होगी। भारत की तरफ से बैठक में उठाए जाने वाले महत्वपूर्ण मुद्दों का एक रोड मैप भी सभी देशों के समक्ष पेश किया जाएगा। यह पहली बैठक, इस पहली बैठक में वित्त मंत्रालय में सचिव यानी आर्थिक मामलों के विभाग अजय सेठ की तरफ से मौजूदा वैश्विक चुनौतियों और इससे निकलने के संभावित विकल्पों पर भी प्रस्तुतिकरण दिया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की तरफ से भी वर्ष 2023 में वैश्विक आर्थिकी की दशा और दिशा पर प्रस्तुतिकरण दिया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है कि दिव्यांग विभाग बनाने वाला पहला राज्य बना महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने दिव्यांगों के कल्याण के लिए अलग दिव्यांग विभाग के गठन की घोषणा की है। इस विभाग के लिए ग्यारह करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। इसके साथ ही दिव्यांग विभाग बनाने वाला महाराष्ट्र देश का पहला राज्य बन गया है। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस के अवसर पर मुंबई में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए शिंदे ने शनिवार को कहा कि सरकार ने नए विभाग के लिए दो पद सृजित किए हैं जो दिव्यांगों के कल्याण के लिए नीतियां तैयार करेंगे। दिव्यांग विभाग की स्थापना के निर्णय को 29 नवंबर को राज्य मंत्रिमंडल ने मंजूरी भेजी थी। जर्मनी की विदेश मंत्री आज से दो दिवसीय भारत के दौरे पर। विदेश मंत्री एस जयशंकर और जर्मनी की विदेश मंत्री अनालेना बियरबोक के बीच सोमवार को होने वाली बातचीत में केंद्र में भारत के चीन से संबंध और यूक्रेन पर रूस के हमले का असर रहेगा। बियरबोक सोमवार को दो दिवसीय दौरे पर भारत आ रही हैं। जर्मन दूतावास की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि बियरबोक भारत ऐसे समय आ रही हैं जब सारी दुनिया यूक्रेन पर रूसी हमले के असर को झेल रही है। बर्लिन स्थित जर्मनी के संघीय कार्यालय के अनुसार बियरबोक के पहले भारत दौरे पर तेल, कोयला और गैस से इतर ईंधन के लेन देन के सहयोग पर चर्चा की जाएगी। नेक्स्ट न्यूज है कि अगले 25 साल में विश्व गुरु बन जाएगा भारत, मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने रविवार को विश्वास जताया कि अगले 25 साल में भारत विश्वगुरु बन जाएगा। यहाँ रामकृष्ण बीच पर नौसेना दिवस समारोह को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि भारत को महान कहा जाता है क्योंकि यहाँ के लोग ऊर्जा से ओतप्रोत हैं। देश के लोगों में संगीत, खेल, संस्कृति, रक्षा क्षेत्र के प्रति भारी उत्साह है और हर कोई भारत को आगे ले जाने के लिए शिद्दत से जुटा है। मुर्मू ने कहा कि उन्हें विश्वास है कि जब दो हज़ार सैंतालीस में भारत अपनी स्वतंत्रता की शताब्दी मनाएगा तब तक वह विश्व में सिरमौर होगा और अपने गौरव को बहाल करेगा। हालांकि उन्होंने कहा कि कुछ खाइयों को पाटने की जरूरत है ताकि हर भारतीय गर्व के साथ आगे बढ़ सके और नए और विकसित भारत में कदम रख सके। राष्ट्रपति ने कहा कि नौसेना दिवस ने अमृत काल के माध्यम से भारत को एक महान भविष्य की ओर ले जाने के लिए खुद को फिर से समर्पित करने की आवश्यकता की याद दिलाई है। उन्होंने कहा कि भारत स्वाभाविक रूप से एक समुद्री देश है जिसके तीन समुद्र, तीन तरफ समुद्र और चौथी तरफ ऊंचे पहाड़ हैं। उन्होंने कहा कि महासागर देश के विकास और समृद्धि में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। नौसेना को बधाई देते हुए कहा कि भारतीय नौसेना आत्मनिर्भर है, नवाचार कर रही है और महासागरों में एक निरंतर पहुंच बनाए हुए है। नेक्स्ट न्यूज है कि उन्नत आकाश मिसाइल के उत्पादन के करीब पहुंचा देश। आकाश शस्त्र प्रणाली के उन्नत संस्करण की तकनीक से संबंधित सभी गोपनीय जानकारियां रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने missile systems quality assurance agency को सौंप दी है। रक्षा मंत्रालय ने बताया कि डीआरडीओ की ओर से अधिकृत अधिकारियों ने हैदराबाद में हुए समारोह में ये जानकारियां सील पैकेटों में एमएसक्यूएए को सौंप दी है। सौंपे गए पैकेट में शस्त्र प्रणाली से संबंधित सारी जानकारियां हैं, उसका मॉडल, उसके परीक्षण की रिपोर्ट आदि है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस मौके पर डीआरडीओ, भारतीय सेना और औद्योगिक जगत को बधाई दी है। कहा कि इससे हम अत्याधुनिक आकाश शस्त्र प्रणाली का उत्पादन कर उसे सेना में शामिल करने के और करीब पहुंच गए हैं। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है बिजनेस पेज से। बिजनेस पेज में हम पहली न्यूज ले रहे हैं कि 3500 करोड़ से संवरेगा खिलौना क्षेत्र। देखिए, जो सरकार है वो भारतीय मानक ब्यूरो यानी कि बीआईएस, जिसे हम ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड भी कहते हैं, के नियमों का अनुपालन करने वाले खिलौनों के लिए 3500 करोड़ रुपए का पीएलआई स्कीम लाने की योजना बनाई है। पीएलआई पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसे आप वीडियो सेक्शन वाले पोर्शन में जाकर देख सकते हैं। हालांकि इसमें मैं बता देता हूँ कि पीएलआई का जो फुल फॉर्म होता है वो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम होता है। इसका मतलब है कि जो सरकार है वो कुछ पूंजी देकर या प्रोत्साहन देकर जो नए उद्योग हैं या फिर जो उद्योग लगे हुए हैं उनको, यानी भारतीय उद्योगों को थोड़ा सा बढ़ावा दिया जाए। और जो विदेशी कंपनियां आना चाहती हैं वो तो अपना स्टेबल करें ही, लेकिन जो भारतीय कंपनियां हैं वो भी व्यापार सुचारू तरीके से कर सकें। इसे ही पीएलआई स्कीम बोला जाता है। अब ये स्कीम लाने की योजना तो बन रही है, इसका उद्देश्य घरेलू उत्पादन को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाना, निवेश आकर्षित करना और निर्यात को बढ़ाना है। अगर हम इसमें बात करें तो खिलौनों उद्योग के लिए सरकार द्वारा गुणवत्ता नियंत्रण आदेश लागू करने और सीमा शुल्क को 20 प्रतिशत से बढ़ाकर 60 प्रतिशत करने जैसे उपायों से देश में कम गुणवत्ता वाले आयात को कम करने और घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने में मदद मिली है। अधिकारी ने कहा कि अब हम खिलौनों के लिए पीएलआई के विस्तार पर काम कर रहे हैं। हालांकि यह लाभ सिर्फ बीआईएस नियमों का अनुपालन करने वाले खिलौनों के लिए ही होगा। पीएलआई का लाभ विभिन्न निवेश स्लैब के अनुसार दिया जा सकता है। यह 25 करोड़ रुपए से लेकर 50 करोड़ रुपए या फिर 100 से 200 करोड़ रुपए तक का हो सकता है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि रेपो रेट में वृद्धि की संभावना से उद्योग चिंतित। ये चिंता जताई है सीआईआई और एसोचैम ने। देखिए, अधिकांश जानकार मान रहे हैं कि जो वृद्धि है वो 25 से 35 आधार अंकों की होगी। हालांकि इस पर अभी संभावना कुछ नहीं बताई जा सकती है क्योंकि परसों यानी कि मंडे, ट्यूसडे और वेनसडे को भी इसकी मीटिंग होगी, लेकिन वेनसडे को ये आंकड़े दे दिए जाएंगे रेपो रेट के आरबीआई गवर्नर डॉक्टर शक्तिकांत दास द्वारा। रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट वह दर होती है जिसमें बैंक रिजर्व बैंक से लोन लेते हैं। अब जाहिर सी बात है, जब वो लोन महंगा देंगे तो आपको भी लोन महंगा मिलेगा, तो इसे ही रेपो रेट बोलते हैं। अब सीआईआई और एसोचैम ने एक तरह से केंद्र सरकार को संदेश भेजा है कि कर्ज के और महंगा होने से उनके लिए वैकल्पिक प्रतिस्पर्धाओं में टिके रहना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। अब इसका ऐलान तो देखिए बुधवार को होगा, जैसा मैंने आपको बताया। उद्योग संगठन 50 आधार अंकों की वृद्धि के सख्त खिलाफ है, यानी कि उन्होंने अपनी नाराजगी इसमें जता रखी है। जुलाई से सितंबर 2022 के दौरान देश की 2000 से ज़्यादा कंपनियों के आर्थिक परिणामों का आकलन करने के आधार पर कहा गया कि अधिकांश कंपनियों की बिक्री भी प्रभावित हुई है। इन सब स्थितियों को भी आरबीआई को अपने नज़र में रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं, जो है इंटरनेशनल पेज से। पहली न्यूज़ है कि उत्पादन घटा देगा मगर कम मूल्य पर तेल नहीं देगा रूस। पश्चिमी देशों द्वारा तय किए गए मूल्य 60 डॉलर प्रति बैरल पर रूस अपना कच्चा तेल नहीं बेचेगा। जरूरत पड़ने पर रूस अपना तेल उत्पादन कम कर देगा। इस आशय के निर्देश राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अधीनस्थ अधिकारियों को दे दिए हैं। विदित हो कि रूस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल निर्यातक है। उससे ज़्यादा तेल निर्यात करने वाला देश सिर्फ सऊदी अरब है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि इंडोनेशिया में सक्रिय हुआ ज्वालामुखी माउंट सेमेरू।
इंडोनेशिया में ज्वालामुखी माउंट सेमरू ने सेमरू में रविवार को विस्फोट तेज हो गया। ज्वालामुखी से लावा की नदी बह रही है और आसपास के क्षेत्र में गैस के बादल छा गए हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एजेंसी के प्रवक्ता अब्दुल मुहारी ने कहा कि मानसूनी बारिश से हुए क्षरण के बाद 3676 मीटर ऊंचे माउंट सेमेरू का ऊपरी शिखर ढह गया। इसके बाद यह ज्वालामुखी अति सक्रिय हो गई। ज्वालामुखी से निकलने वाली राख से कई गांव ढक गए और गैस के बादल से सूर्य की रोशनी भी नहीं पहुंच पा रही थी। तो ये आज का यानी 5 दिसंबर 2022 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।